जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों एसएससी के वेबसाइट पर एक नोटिस जारी हुआ है, आप लोग ये नोटिस देख लिए होंगे। इस नोटिस के बारे में काफी चर्चाएं हो रही है कि SSC GD के पैटर्न में बदलाव होगा, ये होगा, वो होगा, बहुत सारी अफवाहें और बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी जा रही है। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को बताएंगे कि एसएससी के जो वेबसाइट पर आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर दिया गया है रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल, यहाँ पर दिया service provider of content authorised agency CA। इसका मतलब क्या है? कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। क्या SSC GD के एग्जाम में बदलाव होगा, सिलेबस में बदलाव होगा? सारी चीजें इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, सारी चीजें, एक एक चीज कि ये जो नोटिस है, इस नोटिस से SSC GD वाले का क्या घाटा है, क्या नाफा है, क्या लाभ और हानि हम बताने वाले हैं। क्या इससे आपको कोई परेशानी होने वाली है या नहीं होने वाली है, आप लोग बने रहिए। यदि आप SSC GD या एसएससी की किसी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो समझ गए दोस्तों। तो काफी स्टूडेंट ने हमें क्वेश्चन किया कि भाई एक बार बताइए, ये जो नोटिस जारी हुआ है बहुत सारे जगहों पर मतलब कि वीडियो बन चुका है, तो चलिए आज हम आप लोगों को सारी जानकारी इस नोटिस को डाउनलोड करके देते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम आप लोगों को ले चलते हैं इस नोटिफिकेशन पर। जैसे यहाँ पे हमने पहले से डाउनलोड करके रखा, उसको सारी चीजें को हमने जाना। तो देखिए, चलिए यहाँ नोटिफिकेशन पे चलिए। और दोस्तों आप लोग एक डाटा भी देख लीजिए कि SSC GD में कितना स्टूडेंट अप्लाई करता है, इसमें ये डाटा भी बताया गया है। तो देखिए दोस्तों, यही वो नोटिस है, देख लीजिए, यही वो नोटिस है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ वो नोटिस है। और दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए दिया गया है service provider content authoring agency CA creation of question bank of computer based examination. समझ गए, question bank of computer based examination. अब इसी में काफी स्टूडेंट परेशान है कि यार इस बार मेरा SSC GD का चांस था, इस बार हम तैयारी कर रहे थे, क्या हो गया, अब हमारा क्या होगा, लेवल हाई हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों से एक ही चीज बोलना चाहता हूं कि प्लीज यदि आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो आप तैयारी अपनी स्किप मत कीजिए, मत छोड़िए, समझ गए, मत छोड़िए, अभी से स्टार्ट कर दीजिए। आप लोगों को कैलेंडर भी देख लिए होंगे, भर्ती की संख्या भी आप लोग देख लिए हैं। तो दोस्तों हमारा दूसरा चैनल है एजुकेशन सपोर्ट, जिसपे हम SSC GD का मैथ, क्योंकि भाई हम मैथ शुरू करना चाह रहे हैं तो जीरो लेवल से हम SSC GD का जो नया पैटर्न है उस पे हम लोग मैथ शुरू कर रहे हैं। तो यदि आप लोग एक घंटा बिल्कुल फ्री क्लास है।
जीरो लेवल से मैथ शुरू करेंगे, आपके एग्जाम तक सारा मैथ का काम खलास कर देंगे। तो इस वीडियो के नीचे हमारा दूसरा चैनल है और व्हाट्सएप चैनल है, जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, समझ गए, लिंक दिया हुआ है। और रोज दोपहर तीन बजे क्लास चलती है एसएससी जीडी के लिए, math special math, GK Hindi उसके लिए टेंशन नहीं है, मैथ रीजनिंग पे आपका रिजल्ट बनता है, तो मैथ रीजनिंग को कस के। तो चलिए दोस्तों, यहाँ इस ये जो है इस नोटिस में जो चीज हमारे काम का है, क्योंकि भाई हमें एसएससी जीडी की तैयारी करना है तो हमें एसएससी जीडी, तो ये जो नोटिस जारी हुआ है, यहाँ चलिए देखिए नीचे चलते हैं, ये कंटेंट दिया गया है कि इस नोटिस में हम क्या क्या बताने वाले हैं, क्या क्या दिया है इस नोटिस में, वही सारी चीजें बताया गया है। यहाँ पर भी देखिए वही सारी चीजें, और यहाँ पर भी वही सारी चीजें, पेज वाइज जैसे आप लोग देखे होंगे बुक, तो यहाँ पर ये जो है ये शॉर्टकट दिया हुआ है, जैसे ए आर सी है तो इसका क्या फुल फॉर्म है, सी ए ए है तो इसका क्या फुल फॉर्म है, जैसे कि आप लोग वहां पर देखिए क्यू बी, तो क्यू बी का क्या फुल फॉर्म है, ये सारी चीजें यहाँ पर बताई गई है। तो अब देखिए दोस्तों, आप लोगों के लिए जो इंपॉर्टेंट चीज है, जो एक जानकारी, और देखिए दोस्तों एक चीज बता दें कि भाई एसएससी में एक बदलाव होने वाला है, शायद यह बदलाव आप लोगों को जल्दी देखने को मिल जाए, समझ गए दोस्तों। अब इसमें बदलाव क्या है, बदलाव क्या है, तो देखिए दोस्तों यहां पर ये जो मेन पॉइंट है आप लोग देखिए, सबसे मेन पॉइंट यही है इस पूरे नोटिस में, सबसे मेन पॉइंट यही है। In the year 2018 one service provider was identified, समझ गए, execute the process of conducting computer based test CBT, the same service provider was also responsible for creation, maintenance, management, question paper set. देखिए यहां पर जो बताया गया है कि 2018 से एसएससी जीडी हो, एसएससी सीजीएल हो, एसएससी एमटीएस हो, जो भी भर्ती हो एसएससी के थ्रू, उसका एग्जाम करवाना। जैसे ये है टीसीएस, समझ गए, उसका काम था क्या 2018 से एग्जाम करवाना, क्वेश्चन बैंक बनाना, रिजल्ट सबमिट करना। रिजल्ट मतलब कि क्वेश्चन बैंक भी यही बनाएगा, एग्जाम भी यही करवाएगा, रिजल्ट भी यही देगा। वही यहां पर बताया गया है कि in the year 2018 service provider was identify process conducting, यहां पर दिया गया maintenance and management question paper since it has been decide by SSC to fix.
The responsibilities of CBT and question bank to identify service provider. अब क्या किया है कि एसएससी ने एक बड़ा बदलाव किया है और ये बदलाव अभी नहीं हुआ है, केवल ये ढूंढ रहा है कि हमको दो ऐसा आदमी चाहिए जो एक एग्जाम करवाए, उसका काम केवल एग्जाम से हो, और एक क्वेश्चन पेपर बना के क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कराए। समझ गए दोस्तों। अब 2018 से क्या था कि एक आदमी था, एक आदमी क्या करता था, एसएससी जीडी का एग्जाम भी लेता था और क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड कराता था। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब ये जो डाटा जारी किया, जिस तरह से आप लोग जानते होंगे कि भाई टेंडर आता है तो वही टेंडर है ये नोटिस, समझ गए, ये टेंडर है, ये नोटिस टेंडर जारी किया गया है कि हमें दो आदमी चाहिए जो एग्जाम कराए, पहला आदमी रिजल्ट दे हमें बना के, और एक आदमी चाहिए जो क्वेश्चन पेपर हमें बना के दे, क्वेश्चन बैंक, वही मांगा गया है। Provider that shall be different R F S for the two side task, normally CBT and question bank. The service provider responsible for one task will be not allowed participate in the RFP and the other. मतलब ये कहा गया है कि जैसे ये सीबीटी वाला है और ये क्वेश्चन पेपर वाला है, ये अपना काम करेगा, ये अपना काम करेगा, ना इसको इससे कोई मतलब है, ना इसको इससे कोई मतलब है। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि एसएससी जीडी का अभी जितना एग्जाम हुआ है सबका क्वेश्चन पेपर मार्केट में अवेलेबल है, समझ गए। तो इसी डाटा को चेंज करने के चक्कर में ऐसा हो रहा है, समझ गए। तो अब क्या होगा, अब जब भी आपका एग्जाम होगा तो मान के चलिए टीसीएस है तो टीसीएस केवल एग्जाम लेने से मतलब है, उसको क्वेश्चन पेपर कैसा है, क्वेश्चन पेपर कौन बनाएगा उससे उसको मतलब नहीं है, उसको क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड अलग से कराया जाएगा। यही इस नोटिस में टेंडर जारी किया गया है। बाकी सारा डाटा यहां पर देखिए, टेंडर वाले को पहले बता दिया जाता है कि यदि आप हमारा टेंडर लोगे तो आपको इतना डाटा सबमिट करना पड़ेगा, इतना क्वेश्चन बैंक तैयार करना पड़ेगा, समझ गए दोस्तों। तो इस इसमें आपको यही बताया गया है, देखिए यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से आपको क्वेश्चन सबमिट करना है, किस तरह से आपको डाटा प्रोवाइड कराना है। और देखिए यहाँ पर जो आप लोगों को कुछ नीचे आइए, देख लीजिए कितने स्टूडेंट एसएससी जीडी में, देख लीजिए ये जो है इंडक्टिव एग्जामिनेशन डाटा, मतलब जो टेंडर लेगा उस टेंडर वाले को जो क्वेश्चन पेपर बनाएगा, क्वेश्चन बैंक बनाएगा ऑब्जेक्टिव टाइप, और जो एग्जाम कंडक्ट करवाएगा, इस दोनों का मांग है। इस दोनों को दिखाया गया है कि यदि आप हमारे ये टेंडर लेते हैं तो आपको देख लीजिए यहाँ पर combined higher secondary ten plus two level examination में रजिस्टर होता है इतना स्टूडेंट। यहाँ पर देखिए हमें एसएससी जीडी की बात करना है तो देखिए यहाँ पर 10 में constable GD CAPF NA SSF and rifleman GD Assam rifles exam 2021 इकहत्तर लाख चौहत्तर हजार पांच सौ उनासी स्टूडेंट अप्लाई किए थे, रजिस्टर किए थे एसएससी जीडी में 2021 में इकहत्तर लाख चौहत्तर हजार पाँच सौ उनासी स्टूडेंट 2021 में अप्लाई किए थे। यहाँ पर देख लीजिए, आपको यहाँ पर 2022 का भी डाटा मिल जाएगा। देख लीजिए, ये 2022 और 23 का है। 2022 और 23 में constable GD in CAPF, NISSF and rifleman GD Assam rifle 2022 चौवन लाख उनचालीस हजार बत्तीस स्टूडेंट अप्लाई किए थे। 2021 में चौहत्तर लाख और 2022 में चौवन लाख किए थे। तो समझ
हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं SSC GD CONSTABLE भर्ती परीक्षा 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की सबसे बेस्ट बुक है, नए सिलेबस और नए पैटर्न पर आधारित। दोस्तों इस बुक में आप लोगों को सामान्य बुद्धिमत्ता एवं तर्क शक्ति, सामान्य ज्ञान एवं सामान्य जानकारी, प्रारंभिक गणित, साथ में Hindi और English, 2800 बहुविकल्पीय प्रश्न हल एवं व्याख्यात्मक सहित 5 सोल्व पेपर 2023 से लेकर 2021 तक और 100% न्यू सिलेबस पर आधारित ये बुक है। दोस्तों इस बुक के साथ इनकी प्रैक्टिस सेट भी आती है, जिसे पढ़कर आप अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप लोग ये बुक और प्रैक्टिस सेट ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाइए बुक और ये प्रैक्टिस सेट ऑनलाइन परचेज कर लीजिए।
लोगों ने नोटिस देख लिया तो दोस्तों इस नोटिस का एक ही मतलब है। और दोस्तों बता दें कि काफी स्टूडेंट बोलेंगे कि क्या, तो दोस्तों बता दें कि आप लोगों का सिलेबस चेंज नहीं हुआ, जो पैटर्न था वही पैटर्न है ना, आपका सिलेबस चेंज हुआ, पैटर्न भी वही है, सिलेबस भी वही है। एसएससी ने एग्जाम में कोई बदलाव नहीं किया, न SSC GD में न एसएससी के किसी भी एग्जाम में बदलाव किया। तो दो चीज में बदलाव हो रहा है। अब एग्जाम लेने वाला अलग होगा, अलग आदमी कराएगा एग्जाम, और ये जो क्वेश्चन, क्वेश्चन बनाने वाला, क्वेश्चन बनाने वाला अलग आदमी होगा। पहले क्या था, टीसीएस, टीसीएस क्या कराता था, एग्जाम भी लेता था और क्वेश्चन भी बनाता, क्वेश्चन बैंक भी। लेकिन इस बार इसका काम रहेगा केवल एग्जाम लेना और इसका काम रहेगा केवल क्वेश्चन बैंक बनाना। और दोस्तों एक और बदलाव हो सकता है, वह क्या बदलाव है कि हो सकता है तो आप लोगों को जो क्वेश्चन बैंक है, जैसे कि वहां पर बताया गया था कि क्वेश्चन बैंक जो है, इसलिए क्वेश्चन बैंक को थोड़ा सा यहाँ पर क्या किया जा रहा है, क्वेश्चन बैंक जो बना के बाजार में जो उपलब्ध हो जाता है, शायद उसमें कुछ बड़ा बदलाव आप लोगों को देखने को मिल सकता है। एसएससी कुछ बड़ा बदलाव कर सकता है। तो दोस्तों समझ गए, तो SSC GD में कोई बदलाव नहीं हुआ, जो सारा डाटा था, जो सिलेबस था, जो पैटर्न था वही है, सब कुछ यही है। ये जो नोटिस हम आप लोगों को दिखाए, ये नोटिस टेंडर है और टेंडर में दो आदमी का मांग किया गया है, समझ गए, दो कंपनी का, एक क्वेश्चन बैंक बनाने वाला कंपनी का।
और एक एग्जाम लेने वाला कंपनी का। तो अब जो आपका एग्जाम होगा तो सोच लीजिए, तैयारी कर लीजिए, इसी तरह से तैयारी में लगे रहिए, समझ गए दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।